Welcome back to my channel once again. तो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से। तो फ्रेंड जैसे जैसे एसटीएफ की जांच आगे बढ़ रही है, लगातार एक से एक खुलासे उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से जो स्नातक स्तरीय भर्ती हुई थी उसमें हो रहे हैं। तो एक बड़ा खुलासा जो है अभी निकल के सामने आ रहा है। जैसे कि हमने आपको कल बताया था कि जो प्रिंटिंग प्रेस जहाँ से पेपर लीक हुआ था वहीं पर जो है उस अभियुक्त को पुलिस दोबारा ले गई थी जांच के लिए और ये जानने की कोशिश की थी क्या वाकई में वही उसमें इन्वॉल्व है या उसके और भी लोग उसके साथ जो है इन्वॉल्वमेंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है कि पेपर लीक मामले में प्रिंटिंग और पैकेजिंग की नहीं मिली फुटेज, यानी कि उस दौरान जो CCTV थी उसकी फुटेज वहाँ पर नहीं अवेलेबल हुई। अब ये इस बात से क्लियर नहीं है कि क्यों नहीं मिली। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अधिकारियों की साजिश की ओर इशारा कर रही है जांच, कंपनी के कर्मी से बरामद हुआ लैपटॉप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक आ, कि पेपर लीक मामले में अब तक की जांच में लापरवाही ही नहीं बल्कि अधिकारियों की साजिश का भी जो है यहाँ पर पता चल रहा है। साज लखनऊ में कंपनी की प्रिंटिंग प्रेस से पेपर की प्रिंटिंग और पैकेजिंग के समय की CCTV Footage ही गायब है। तो आप समझ सकते हैं कि ऑलरेडी ये एक योजना के तहत जो है जो है सारी चीज़ें की गई हैं क्योंकि उनको मालूम था कि इनके भविष्य में अगर जांच होती है तो CCTV Footage इसका सबसे पहले लिया जाएगा पैकेजिंग एंड प्रिंटिंग का, और जिसकी फुटेज ही गायब है। तो आगे बढ़ सकते हैं। माना जा रहा है कि आउटसोर्स कंपनी के अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ आयोग के किसी कारिंदे की मिली भगत थी। तो यहाँ पर जिससे ये स्पष्ट हो जाता है कि कहीं ना कहीं आयोग की भी इसमें मिली भगत है। हालांकि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष हो या सचिव हो, कोई भी इस मैटर पे जो है कुछ भी नहीं बोल रहा है। तो आगे बढ़ते हैं। तो एसटीएफ ने जो है जो RMS techno solution company के कर्मचारी अभिषेक वर्मा को तीन दिन की पुलिस कस्टडी पर जो है फिर से भेज दिया गया है और उसके अलावा यहाँ पर उससे फिर से जो है पूछताछ की जाएगी। उसके अलावा एक जो अफसर हैं उनसे भी यहाँ पर जो है पूछताछ हुई। तो आप देख सकते हैं एसटीएफ ने तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक से कई घंटों से पूछताछ की। इसके बारे में हमने कल शाम को ही डिटेल आपको वीडियो बना दिया है, जहां पर जो है आ, उनके आंसरों से जो है एसटीएफ संतुष्ट नहीं नज़र आ रही है। काफ़ी क्वेश्चंस के वो जवाब भी नहीं दे पाए ढंग से और दो दिन के बाद फिर से उन्हें जाँच के लिए बुलाया है। और जो बड़ी खबर दूसरी निकल के आ रही है, जी हाँ, जैसे कि हमने आपको इससे पहले बताया था आ, कि जो है जिला पंचायत सदस्य जिसमें से एक फीमेल कैंडिडेट है वो भी अब जो है रडार पे आ गई है। इससे पहले आपने देखा होगा हाकम सिंह नाम के जो थे जिला पंचायत, उनसे ये क्वेश्चंस आंसर किए गए थे, लेकिन उन्होंने इस बात से बिल्कुल इनकार कर दिया गया था। तो आप देख सकते हैं उत्तरकाशी जिला बार बार चर्चाओं में आ रहा है। अब गिरोह से महिला जन प्रतिनिधि का नाम जुड़ा है। एसटीएफ जल्द ही इस मामले में कार्रवाई कर सकती है। इससे पहले एक अन्य जन प्रतिनिधि का नाम भी शामिल आया था, लेकिन अभी उसके बैंकॉक से लौटने का इंतजार है। हालांकि आज 10 तारीख है, उन्होंने जैसे एक, अ, निजी चैनल को जो इंटरव्यू दिया था उसमें ये कहा था कि वो 10 तारीख को बैंकॉक से वापस आ रहे हैं। अब वो तो आने वाला समय ही बताएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर काशी जिले का मोरी क्षेत्र इसका केंद्र बनाया, जहां 80 से अधिक अभ्यर्थी जो है एक साथ जो है, आ, सफल हुए हैं। तो तमाम आप देख सकते हैं बैक टू बैक जितने भी, आ, आ, यहाँ पर एसटीएफ लगातार जो है अपनी, आ, ज-, सर्जिकल स्ट्राइक जारी हो किए हुए और जैसे जैसे वो आगे बढ़ रही है तमाम चीज़ें जो है बाहर यहाँ पर निकल के सामने आ रहे हैं। और दूसरी बड़ी खबर यह है कि विवाद से आहत राजू चेन्नई वापसी को तैयार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने नैतिकता के आधार पर अपना रेजिग्नेशन दे दिया था, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड ने उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं किया है। जाने क्यों नहीं किया है, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की चुप्पी भी जो है इस पर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क उठाती है। हाल फिलहाल अब आप देख सकते हैं आयोग के किसी भी भर्ती परीक्षा पर रोक नहीं है, ये कहना है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के जो सचिव हैं बडोनी जी का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलहाल वो जो है अपने जो गृहनगर है चेन्नई जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अब एसटीएफ को इस पर भी कड़ा कदम उठाना चाहिए, क्योंकि जांच चल रही है तो जांच के दौरान अगर आप देख सकते हैं अध्यक्ष का भी इसमें सबसे बड़ा इन्वॉल्वमेंट है। पूरी जो ये सर्कुलेशन हुई है इसमें कहीं ना कहीं जब वो रिटा अपना त्यागपत्र दे रहे थे उसी समय उन्होंने कहा था कि वो बड़े सफ़ेद पोशों का नाम जानते हैं। तो अगर एक बार वो यहाँ से चेन्नई चले गए तो उनको किस हिसाब से यहाँ लाना पड़ेगा, बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। तो मेरी तो गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड और एसटीएफ से यही उम्मीद है कि जब तक जांच कंप्लीट ना हो जाए एस राजू को उत्तराखंड से बाहर ना जाना दिया जाए, नहीं, नहीं जाने दिया जाए। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर। और उसके अलावा ऑनलाइन और ऑफलाइन नकल माफिया में गैंग वार, तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से उत्तराखंड में नकल माफिया एक्टिव है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि कोचिंग सेंटरों की भूमिका भी संदेह के घेरे में रही है। इससे पहले भी आपने देखा होगा फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती में भी कोचिंग सेंटर का नाम आया था और बड़े भयानक तरीके से वहाँ का नाम आया था। और लेकिन आज हाल क्या है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंट और जो पुलिस विजिलेंस की जो है सतर्कता के के कारण जो है ये दिन आज उत्तराखंड के युवाओं को फिर से देखने को मिले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षाओं पर ऑनलाइन और ऑफलाइन परीक्षाओं के अलग अलग गैंग हैं, जिनमें बड़ा गैंगवार है। आयोग के पूर्व अध्यक्ष एस राजू ने अमर उजाला से बातचीत में कहा। उन्होंने कहा कि इस वजह से चाहकर भी वो आठ से अधिक ऑनलाइन परीक्षा नहीं करा पाए। तो आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं आयोग किस तरह से, मुझे मतलब तमाम चीज़ें समझ में नहीं आती, इतना बड़ा स्टैंडर्ड आयोग का होने के बावजूद, इतनी हाई टेक्नोलॉजी होने के बावजूद क्यों आयोग नकल माफियाओं के सामने झुक गया, ये तो आने वाला समय ही अब बताएगा। लेकिन कहीं ना कहीं ये उन बेरोजगारों के लिए भी जो है दुखदाई है। आगे बढ़ते हैं। उसके अलावा छपाई और पैकेजिंग का जो है फुटेज जो है ऑलरेडी यहाँ पर उन्होंने गायब कर दिया था, इसके बारे में हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। तो गाइस ये रही बड़ी खबरें जहाँ पर आ, हमने आपको बताई खबरें। एसटीएफ जो है लगातार सर्जिकल स्ट्राइक जारी किए हुए। अब देखते हैं क्या अपडेट निकल के सामने आती है। कोई भी अपडेट आएगी हम रेगुलर आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching me.